नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। Uttarakhand के Almora जिले में एक बस के गहरी खाई में गिर जाने से 36 यात्रियों की मौत हो गई और 24 अन्य घायल हो गए। बताया जा रहा है कि घायलों में कुछ लोगों की हालत गंभीर बनी हुई है, जिससे मृतकों की संख्या बढ़ सकती है। जिलाधिकारी Alok Kumar Pandey ने बताया है कि गढ़वाल मोटर ओनर्स एसोसिएशन द्वारा संचालित 43 सीटों वाली बस गढ़वाल क्षेत्र में पौड़ी से कल शाम रवाना हुई थी और लगभग 250 किलोमीटर दूर कुमाऊं में रामनगर जा रही थी। यह दुर्घटना सुबह करीब 8 बजे हुई। अधिकारी ने बताया कि बस अपने गंतव्य रामनगर से सिर्फ 35 किलोमीटर दूर थी जब यह Almora के मार्चुला क्षेत्र में 200 मीटर गहरी खाई में गिर गई। दुर्घटना स्थल से प्राप्त फोटो हादसे की भयावहता को दर्शाते हैं। वाहन जंगल से घिरे इलाके में चट्टानी ढलान से लुढ़कते हुए क्षतिग्रस्त हो गया और एक नाले से कुछ ही दूरी पर रुक गया। कुछ तस्वीरों में बचावकर्मी यात्रियों को बस से बाहर निकालने का प्रयास करते दिख रहे हैं। दुर्घटना के बाद पौड़ी और Almora के सहायक क्षेत्रीय परिवहन अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया है और मामले में मजिस्ट्रेटी जांच के आदेश दिए गए हैं। दुर्घटना स्थल पहुंचे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने मृतकों के परिजनों को 4-4 लाख रुपए तथा घायलों को 1-1 लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि बस दुर्घटना के लिए जिम्मेदार किसी भी लापरवाही से सख्ती से निपटा जाएगा। धामी ने कहा, संबंधित विभागों को संबंधित अधिकारियों के निलंबन के आदेश दिए गए हैं। प्रभावित लोगों की मदद की जा रही है। मैं घटना की निगरानी कर रहा हूं। धामी ने अस्पताल जाकर घायलों का हाल भी जाना।
हालात बहुत हुए हैं और जहाँ पर हादसा हुआ वहाँ पर डिवाइडर तक नहीं था सर।
देखिए, उसके लिए उसके लिए पहले ही जो है निर्देश दिए जा चुके हैं, जो भी इसमें जिम्मेदार होंगे उनके भी कार्रवाई की जाएगी।
सर मुआवजे की बात की जाए सर।
हम आपको बता दें कि घायलों को रामनगर के नजदीकी अस्पताल ले जाया गया। Almora जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी विनीत पाल ने बताया है कि 4 गंभीर रूप से घायलों में से 3 को विमान से अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान ऋषिकेश और एक को हल्द्वानी के सुशीला तिवारी अस्पताल ले जाया गया है। रामनगर के अस्पताल में डॉक्टर, नर्स और चिकित्सा कर्मचारी पूरी तत्परता से घायलों का इलाज करने में जुटे रहे, जिनमें से कई के शरीर से खून बह रहा था। विनीत पाल के मुताबिक घटना के वक्त 43 सीट वाली बस में करीब 60 लोग सवार थे। उन्होंने बताया कि बस में क्षमता से अधिक यात्रियों का होना दुर्घटना का कारण हो सकता है। उन्होंने बताया कि पुलिस और एनडीआरएफ, एसडीआरएफ के कर्मी तलाश और बचाव अभियान शुरू करने के लिए तत्काल घटनास्थल पर पहुंच गए थे। एक अधिकारी ने बताया है कि गढ़वाल मोटर ओनर्स एसोसिएशन की बस त्योहार के मौके पर हफ्ते भर की छुट्टियां घर पर बिताने के बाद काम पर लौट रहे लोगों को लेकर जा रही थी। इस बीच राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर एक पोस्ट में कहा, Almora Uttarakhand में एक सड़क दुर्घटना में महिलाओं और बच्चों सहित कई लोगों की मृत्यु का समाचार हृदय विदारक है। मैं शोक संतप्त परिवारों के प्रति गहन संवेदनाएं व्यक्त करती हूं तथा घायल हुए लोगों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करती हूं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी दुर्घटना में लोगों की मौत पर दुख व्यक्त किया और घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की प्रार्थना की। प्रधानमंत्री ने प्रत्येक मृतक के परिजनों को दो लाख रुपए तथा घायलों को पचास हजार रुपए की अनुग्रह राशि देने की भी घोषणा की। उन्होंने कहा कि स्थानीय प्रशासन राहत और बचाव के हर संभव प्रयास में जुटा है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।